आज बनाएंगे ब्रेड की एकदम यूनिक और नई रेसिपी जो शायद ही आपने इससे पहले कभी ट्राई करी होगी। ये जो ब्रेड की रेसिपी है, आप इसको जब भी घर में ट्राई करेंगे, बच्चे से लेके बड़े तक सभी को ये ब्रेड की रेसिपी स्वादिष्ट लगने वाली है। इस ब्रेड की रेसिपी को बहुत ही खास तरीके से आज बनाया जाएगा। बेहद ही आसान, चंद पाँच से दस ही मिनट में बन के तैयार हो जाएगी और इतनी बढ़िया होने वाली है ये रेसिपी। और साथ ही में दोस्तों इतने कम दाम में ये बनके तैयार हो जाएगी कि आप इस रेसिपी के दीवाने हो जाएंगे और घर में जब भी आपको लगेगा मेहमान आए हैं, आप इसी को ही बना के तैयार करने वाले हैं। इस रेसिपी को सबसे पहले हमें बनाने के लिए सिर्फ मात्र एक ही गिलास दूध लेना है और उसको हल्का बॉयल कर लेना है। दूध जब तक बॉइलिंग टेम्परेचर पे नहीं आ जाता तब तक उसे ऐसे ही पकाते रहें और उसके बाद लगभग आधी कटोरी इसमें मिल्क पाउडर डाल दीजिए। मिल्क पाउडर को अच्छे से हल्के हाथ से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद आप इसको अच्छे से चला लीजिए ताकि ये जो मिल्क है और मिल्क पाउडर है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। आपको इसको भी अच्छे से बॉयल दिलाना होगा लगभग दो से तीन बार और वेट करना होगा कि आपका जो ये मिल्क है वो थिक हो जाए। ये देखिए दोस्तों, आपको आपके सामने बॉयल दिलाया जा रहा है और मिल्क को थिक करा जा रहा है। तो बहुत ही जल्दी, क्योंकि हमने मिल्क पाउडर डाला है और दूध ज़्यादा नहीं है, सिर्फ एक ही गिलास है, तो ये दूध जल्दी गाढ़ा भी हो जाता है। थोड़ी सी दोस्तों हम इसमें चीनी डालेंगे। चीनी से एक अच्छा शुगरी फ्लेवर आ जाएगा। चीनी ज़्यादा मत रखिएगा क्योंकि मिल्क पाउडर भी कहीं ना कहीं मीठा ही होता है। तो आप इसको अच्छे से पका लीजिए। दस एक मिनट में लगभग ये बहुत गाढ़ा हो जाएगा, थिक हो जाएगा। थोड़े से इसमें ड्राई फ्रूट डाल लीजिए। ड्राई फ्रूट के साथ इसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है दोस्तों। और जब भी नट्स मुंह में जाते हैं इस फ्लेवर में, इस रेसिपी में एक नया ही चार चांद लगा देते हैं। तो चलिए दोस्तों, लगभग जो हमारी ये रबड़ी हम बना रहे हैं लगभग तैयार हो चुकी है। तो इसको फटाफट से हम और हल्का सा चलाएंगे और इसको लो आंच पे और पाँच मिनट रखेंगे साइड में। तो अब हम क्या करते हैं दोस्तों, इसको पकते पकते हम इसकी साइड्स पलट लेंगे, यानी कि गैस पलट लेंगे। हमने दूसरा गैस ऑन कर लिया है और इस तरफ अब हम बनाने वाले हैं चाशनी। यहाँ पे दूसरी साइड भी जल्दी ही गैस मैं बंद करने वाला हूँ दोस्तों, क्योंकि रबड़ी वो लगभग तैयार हो चुकी है। यहाँ डालेंगे हम लगभग आधी कटोरी पानी और आधी कटोरी से थोड़ी सी कम चीनी, और इसको आपको हल्का सा येलो कलर भी डाला है मैंने और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगा अब। तो दोस्तों अभी बहुत ही जल्दी ये जो सारी चीनी है वो पिघल जाएगी और इसमें उसके बाद मैं थोड़ा सा येलो कलर ऐड करूँगा क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर आता है इस चाशनी का। तो चलिए झटपट से इसमें एक थोड़ा सा येलो कलर ऐड कर लिया जाए, लेकिन उससे पहले निश्चिंत कर लीजिएगा कि सारी की सारी जो चीनी है वो मेल्ट हो चुकी है पानी में। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छे से जो कलर है वो मिक्स हो गया है। तो चलिए झटपट यहाँ पे हमारी रबड़ी का गैस बंद कर चुके हैं और रबड़ी गैस बंद करने के बाद थोड़ी-थोड़ी गाढ़ी भी होनी शुरू हो जाती है। तो ये देखिए दोस्तों, अब गैस फटाफट से बंद कर देते हैं क्योंकि हमारी चाशनी भी लगभग तैयार है।
अब ये दोनों चीज़ें कर लेते हैं साइड और अपने अगले स्टेप पे चलते हैं, जहाँ पे हमने इसी कढ़ाई में अपनी ब्रेड्स को फ्राई करना है। तो सबसे पहले ये चाशनी को अलग कर लिया और इस हमने कढ़ाई को धो के वापस ले लिया है और इसमें डाल लिया है थोड़ा सा ऑयल। मैं हमेशा रेसिपी ट्राई करता हूँ बनाते वक्त ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल करूँ, बाकी आपकी मर्ज़ी है, क्योंकि ऑलिव ऑयल हेल्दी होता है, उसमें ओमेगा थ्री होते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, अब मैंने ब्रेड को फ्राई कर लेना है। हम जो आज शाही टुकड़ा बना रहे हैं ब्रेड की मदद से दोस्तों, बहुत ही अच्छा बनता है। जब भी इसको बनाएंगे और खाएंगे घर में, सभी आपके दीवाने हो जाएंगे। इतनी यमीलिशियस होती है ये रेसिपी। आपको इसको तब तक फ्राई करना है जब तक ये अच्छे ब्राउन कलर की ना हो जाए, और जैसे ही हो जाए, हमने एक बर्तन और ऊपर उसके जाली लगा रखी है ताकि सारा का सारा ऑयल ईजिली निकल भी जाए। तो देखिए हम इसको कहाँ पे रखते हैं, ये देखिए ऐसे करके एक एक करके हम ढेर सारी ब्रेड्स निकाल देंगे। जितनी भी क्वांटिटी में आप ये शाही टुकड़ा आज बनाना चाह रहे हैं, तो हम अच्छी खासी चार छः ब्रेड्स तो इजीली निकाल ही लेंगे और ज़्यादा भी निकाल सकते हैं, क्योंकि आज ये जो स्वीट डिश बना रहे हैं दोस्तों बहुत ही यमी लगती है। जब भी मैं तो इसे खाता हूँ, मैं तो इसका दीवाना बन जाता हूँ दोस्तों, खींचा चला जाता हूँ इसकी ओर। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये शाही टुकड़ा कितना बढ़िया से बन के तैयार हो चुका है। एक एक करके मैं लगभग चार से छः ब्रेड्स जितनी मुझे लगता है ज़रूरत है मैं निकाल लेता हूँ, और अगर एक्सेस ऑयल होगा तो वो भी छन ही जाएगा। आप इसमें ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, टोटली ऑप्शनल है, ज़रूरी नहीं है कि आपको वाइट ब्रेड ही लेनी होगी। तो चलिए दोस्तों, मेरे को जितनी ब्रेड्स निकालनी थी मैंने एक एक करके निकाल ली है। आपको एक साथ फटाफट से दिखा देता हूँ ताकि हम आगे की प्रक्रिया को पूरी करें। जहाँ हमने जो अभी चाशनी बना रखी है उसका इस्तेमाल करके इनको फटाफट से तर कर देंगे। तो दोस्तों लगभग हमने छः ब्रेड्स को फ्राई कर लिया है और जो साइड में हमने चाशनी बना के रखी है उसको अच्छे से लगभग दो लेयरिंग उसकी करेंगे, एक करी दो करी, ऐसे एक एक करके आपको सारी की सारी ब्रेड्स पे अच्छे से चाशनी की कोटिंग या फिर लेयरिंग करनी है। एटलीस्ट दो स्पून तो हों एक ब्रेड पे, और अगर ब्रेड बड़ी हो तो तीन से चार स्पून तो हों। ये देखिए, तो आपको ऐसे ही सारी एक एक करके चाशनी को स्प्रेड करना होगा। और उसके बाद जो हमने रबड़ी बना के रखी है इस शाही टुकड़े के लिए, उस रबड़ी को इससे एक लेयरिंग और करेंगे थिक, लेकिन उससे पहले इनको हम ट्रायंगल शेप में काटेंगे, तो वो भी आपको अभी आगे वीडियो में दिखाते हैं जब तक ये सारी की सारी लेयरिंग हो जाए एक एक करके। सीरियसली बोल रहा हूँ दोस्तों, एक बार इस रेसिपी को ट्राई कर लेना, अगर अच्छी ना लगे तो मुझे लगता है ऐसा कोई होगा जिसको मीठा पसंद हो लेकिन ये रेसिपी पसंद ना आए। वही बात। तो चलिए दोस्तों, लगभग सारी की सारी ब्रेड्स पे हमारी कोटिंग हो चुकी है, बस लास्ट ब्रेड बाकी है, उस पर भी करके आपको बताते हैं इसको आपको काटना कैसे होगा। आपको इसको ट्रायंगल शेप्स में कट कर लेना होगा, क्योंकि शाही टुकड़ा हमेशा ट्रायंगल शेप में ही अच्छा लगता है। तो आपको ऐसी शेप्स में इसे काट लेना है।
सारी की सारी हमने काट ली हैं, आपको दिखा देते हैं एक एक करके। वो प्लेट में था, अगर आप इस बोर्ड पे भी चाहें तो ऐसे भी इसे इजीली काट सकते हैं दोस्तों, ये झटपट कट हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, झटपट मैं फास्ट फॉरवर्ड में आपको सारी की सारी ब्रेड्स को कट करके दिखा देता हूँ और एक एक करके फिर लगा देते हैं। ये देखिए, तो सारी की सारी ब्रेड्स हमने कट कर ली हैं। अब इनको अच्छे से सजा लेते हैं और उसके बाद जो दोस्तों हमने रबड़ी तैयार करी है उसको बढ़िया से इसके ऊपर अच्छे से बिछा देंगे। गार्निशिंग करेंगे हम ड्राई फ्रूट्स के साथ, जो भी आपको पसंद हो। और ये देखिए बढ़िया नजराना शाही टुकड़ा कितना बढ़िया तरीके से बनके तैयार है। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से इसको कर लेते हैं हम अच्छे से उस रबड़ी से टॉपिंग, एक लेयरिंग। और वाह भाई वाह, ये बहुत ही ज़बरदस्त शाही टुकड़ा दोस्तों बनके तैयार है। आज की रेसिपी बेहद ही खास है, मेरे दिल के करीब है, क्योंकि जब भी इसे बनाता हूँ मैं इसकी ओर खिंचा चला जाता हूँ। आपको कैसी लगी आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ये रबड़ीदार शाही टुकड़ा हम फटाफट से इसके ऊपर नट्स के साथ गार्निशिंग करके आपको एक इसकी फाइनल लुक दे देते हैं कि कितनी बढ़िया ये शाही टुकड़ा नजराना बनके तैयार हो गई है। ये देखिए दोस्तों, भाई वाह। और थोड़े से बादाम, काजू, पिस्ता जो भी आपके पास अवेलेबल हो या आपको पसंद हो उनसे कर लीजिए टॉपिंग। तो दोस्तों मैं चलता हूँ। कैसा लगा आपको ये आज का वीडियो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अपना और अपनी परिवार का ख्याल।